मोकामा से राजद के विधायक अनंत कुमार सिंह की आज पेशी थी और इस पेशी के दौरान जब वो बाहर निकले तो उन्होंने Bihar सरकार गिरने की बात कह दी। पिछले दिनों मंत्रिमंडल की, मंत्रिमंडल के कई नेताओं का बयान भी सामने आया था, विपक्षी दलों के नेताओं का भी बयान सामने आया था। इसमें साफ तौर पे कई लोगों ने ये बातें कह दी कि आने वाले कुछ दिनों में सरकार गिरेगी। हालांकि जब Bihar सरकार के कई मंत्री ने जीतन राम मांझी को लेकर टिप्पणी की थी, उसके बाद कई तरह के सवाल खड़े हुए थे और जीतन राम मांझी की तरफ से ये बातें कही गई थी कि हमारे बदौलत Bihar में सरकार चल रही है, अगर उन्हें समर्थन नहीं चाहिए तो हम अपना समर्थन वापस ले लेते हैं, वो कह दें। लेकिन अब इस मामले को लेकर विपक्षी दलों के कई नेताओं ने भी कहना शुरू कर दिया है। अनंत सिंह आज पेशी को लेकर एमपी एमएलए कोर्ट पटना पहुंचे और वहां उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए इस बात को दोहराया है कि एमएलसी चुनाव में हमारे जो प्रत्याशी हैं कार्तिकेय सिंह, उनको वोट दिया जाए, उनको वोट देकर जनता उन्हें एमएलसी बनाए। साथ ही साथ Bihar की सरकार को लेकर भी उन्होंने निराशा जताया है और कहा है कि Bihar की सरकार सही रूप से काम नहीं कर रही है। साथ ही आगे उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, उत्तर प्रदेश चुनाव का परिणाम जैसे ही आएगा Bihar की सरकार गिर जाएगी, Bihar में नए सरकार बनेंगे। साथ ही साथ जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी को लेकर भी उन्होंने बातें कही और कहा कि उन लोगों की बातें हम नहीं करना चाहते हैं क्योंकि वो लोग वहां स्वेच्छा से गए थे और हमारे साथ जब थे तो सही रूप से उनका सब कुछ चल रहा था। अब देखिए वहां किस तरीके से उनके साथ हो रहा है, टिकट भी नहीं दिया जा रहा है। तमाम बातों को लेकर अनंत सिंह ने अपनी बातों को रखा है। लेकिन एक बार फिर से अनंत सिंह ने इस बात को भी दोहराया कि Bihar में सरकार गिरेगी उत्तर प्रदेश चुनाव के बाद। सरकार गिरने की बात को लेकर लगातार जब चर्चाएं होती हैं तो उसमें खास तौर पे भाजपा के नेताओं का बयान देखे और जीतन राम मांझी की तरफ से बयान देखे, दो लोगों के बयान से साफ दिखाई देता है कि आने वाले दिनों में कुछ बड़ा होगा। और ऐसे में मुकेश सहनी लगातार एमएलसी चुनाव को लेकर भी अब नाराज हैं। मुकेश सहनी ने भी इस बात का जिक्र किया था और कहा था कि हम फैसला लेंगे, लेकिन अभी इतना जल्द फैसला नहीं लेंगे। उन्होंने कहा कि अभी अभी Bihar में चुनाव हुए हैं और एक बार फिर से अगर चुनाव होता है तो Bihar को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। ऐसे में हम लोग आगे अपना निर्णय लेंगे, लेकिन अभी फिलहाल में ऐसी कोई बात नहीं है। तो देखने वाली बात यह हुई कि एक तरफ जहां तमाम लोगों का दावा है, वहीं अनंत सिंह ने भी एक बार फिर से दावा किया है। पिछली बार जब जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बनाया गया था तब आपको याद होगा किस तरीके से अनंत सिंह जीतन राम मांझी पर हमलावर थे और उन्होंने कहा था कि जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री बनाया, अब वो मुख्यमंत्री के खिलाफ बोल रहे हैं, तो ऐसे में अब जीतन राम मांझी की सरकार गिरनी तय है। और उस समय अनंत सिंह ने सरकार गिराई थी और मानी जा रही थी और बातें भी निकलकर सामने आती हैं कि अनंत सिंह का इंटरफेयर काफ़ी ज़्यादा था इस सरकार को लेकर और जीतन राम मांझी बहुमत पेश करने वाले थे सदन में उसको लेकर। अब फिर से एक बार अनंत सिंह ने बड़ा दावा कर दिया है। हालांकि तब की स्थितियां और अब की स्थितियां में बहुत फर्क है, तो देखने वाली बात होगी इनके दावे में कितनी सच्चाई है और आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश चुनाव के बाद क्या राजनीतिक माहौल होता है, किस तरीके से Bihar में राजनीतिक बदलाव होते हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।